इनवर्न टीटी चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आप सभी के दुवारा बार-बार मुझे कॉमेंट्स मिल रहे थे कि सर सीटेट में पास होने के लिए कितना मार्च लाना जरूरी है मुझे इतना नमबर आ रहा है क्या मैं पास हो जाऊंगा तो आप सभी के अगल में बेल आइकोन है उसको भी दबा दे ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करो सबसे पहले आपको मिल सके और दोस्तों वीडियो को लाइक करना दोस्तों बिल्कुल ना भूले तो दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि सीटेट 2018 में पास होने के लिए मिनमाम इतना मा पर्ष लाने होंगे यानि की 150 का 60 परतिसा जो होता है 90 होता है तो अगर आप जेनरल कैटिगोरी में हैं तो आपको 90 नंबर लाना ही होगा दोस्तों तभी आप दोस्तों पास करेंगे और इस बार का जो कोशन था उसमें बहुत सारी गलतियां है तो दोस्तों इसमें आपको कम नंबर मिला है तो नंबर दोस्तों बढ़ने जा रही है तो आप लोग धैर्ज रखिए नंबर बढ़ने जा रही है वही पे अगर OBC से आप हैं OBC में हैं तो आपको 150 में आपको 55 परतिसात दोस्तों मार्च लाना होगा यानि कि अगर 82 नंबर आप लाए हुए हैं या प करने की बात नहीं है नंबर दोस्तों बढ़ने जा रही है वही पे दोस्तों अगर आप इसी कैटगोरी से हैं तो आपको 150 में से 55 परतिसात मार्च आपको लाने होंगे यानि की 82 नंबर आप पालेते हैं तो बिलकुल दोस्तों आप पास कर जाते हैं सीटेट क्वालिफाइ कर जाते हैं ST की बात करें दोस्तों तो देख सकते हैं कि 150 में से आपको 55% मार्स लाने होंगे यानि कि आगर आप 82 या 82 पलस मार्स आपका है तो दोस्तों आप बिल्कुल पास है अगर आपका नंबर 82 से कम है 90 से कम है तो बिल्कुल दोस्तों चिंता करने की बात नहीं है सीटेट के आंसर की पर ऑब्जेक्शन हुई है और उसमें में चार से पांच नमर दोस्तों बढ़ने जा रही है तो वैसे अभियर थी जो बिरासी नमबर या 90 नमबर पा चुके हैं इन केटिगोरी के हिसाब से अगर आप प्राप्त कर चुके हैं तो बिल्कुल दोस्तों आप सीटेट क्वालिफाई कर चुके हैं अगर आप बाउंडरी लाइन पर हैं या कम मार्स हैं तो दोस्तों आप लोग का नमबर जो है आपके साथ है तो पूरे वीडियो को अंतक देखने के बाद आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले बगर में बेल आइकोन है उसको भी दबा दे और अपने दोस्तों में से सेर कर दे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद